Hello, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Zerodha Kite में आप स्टॉप लॉस कैसे लगाएंगे। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप trading सीखना चाहते हैं, trading से पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप हमारा ये WhatsApp चैनल फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। ठीक है, अब हम सिंपल Zerodha Kite ओपन करेंगे। Zerodha Kite में अकाउंट ओपनिंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आपको बेटर रिवॉर्ड मिल जाए। ओके, अब देखिए स्टॉप लॉस लगाने के लिए आप trading करें या फिर इन्वेस्टमेंट करें, दो तरीकों से आप लोग स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा सकते। पहला तो ये कि जब आप ऑर्डर करें, ऑर्डर एग्जीक्यूट करें, उस टाइम पे भी आप लोग लगा सकते हैं। जैसे कि मैं एच डी एफ सी का स्टॉक खरीदना चाहता हूँ, ठीक है। अब मैंने बाय पे क्लिक किया, अब मैं इसके हंड्रेड क्वान्टिटी में बाय करना चाहता हूँ। हंड्रेड क्वान्टिटी मैंने डाल लिया, किस प्राइस पे मैं ख़रीदना चाहता हूँ, लाइक इस प्राइस पे मैं ख़रीदना चाहता हूँ, और मैं इसे ख़रीदना चाहता हूँ लॉन्ग टर्म के लिए। ओके, ऑर्डर को मैं कर दूंगा इसको रेगुलर ऑर्डर। सेकंड मैं करूँगा इसको स्टॉप लॉस पे क्लिक। ठीक है, जो यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस मिलता है ना, आप इस पर क्लिक करिएगा। डिटेल्स में भी आप लोग इसके जा सकते हैं। लर्न मोड पे क्लिक करेंगे तो स्टॉप लॉस कैसे काम करता है वो आप लोग देख सकते हैं। What are stop loss orders and how to use them. ठीक है, अब देखिए स्टॉप लॉस यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में आपका लग चुका है कि ट्रिगर प्राइस आपका रहेगा सिक्सटीन सिक्स नाइन का, लगभग सिमिलर आपको शो कर रहा होगा। तो जैसे कि मैं खरीद रहा हूँ यहाँ पे कि सोलह सौ सत्तर रुपये में मैं एच डी एफ सी का स्टॉक खरीद रहा हूँ। ठीक है, तो मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे कि अगर ये सोलह सौ पे आएगा तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाना चाहिए। मतलब मैं सौ पॉइंट का यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके चल रहा हूँ और लिमिट में मैं लगा देता हूँ इसको सोलह सौ बीस का। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग जो है स्टॉप लॉस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करेंगे और यहाँ से आप स्वाइप टू बाय पे क्लिक करेंगे तो जब आपका ऑर्डर लग जाएगा ना तो डायरेक्ट आपका स्टॉप लॉस भी लग जाएगा। ठीक है, ये पहला तरीका होता है स्टॉप लॉस लगाने का। स्टॉक की बात करें, इंडेक्स की बात करें, इन्वेस्टमेंट की बात करें, trading की बात करें, सभी में इसी तरीके का स्टॉप लॉस लगता है। ठीक है, ये आपका हो गया पहला तरीका। सेकंड तरीके में आप ऑर्डर्स पे जाते हैं, जैसे कि आपने पहली बार अपना स्टॉप लॉस लगाना भूल गए, अब आप दूसरी बार लगाना चाहते हैं तो आप अपने ऑर्डर पे जाएंगे, ऑर्डर पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। जो भी आपका ऑर्डर चल रहा होगा आप उस पर क्लिक करके एडिट ऑर्डर पे क्लिक करेंगे अपने, और एडिट ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद भी आप लोग अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। ठीक है, तो दोनों तरीके पहले भी आप लोग लगा सकते हैं, ऑर्डर लगाते टाइम पे भी स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा सकते हैं, या फिर अगर आपने बाय कर लिया है, पोजीशन आपकी आ चुकी है, उसके बाद भी आप लोग स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। ठीक है, सो टॉपिक is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।